बक्त जनों, माताओं बेहनों, सादर जैसी क्रश्नों हमारी यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारधर्मिद्र शास्त्री तो सबसे पहले आपको रापके पूर्य परिवार को शनिष्चरी अमावस्या की बहुत-बहुत शुपकामनाई और बधाया भगवान शनिदेव का भरपूर आशिरवाद आपके जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें, स्वस्त रहें, व्यस्त रहें और मस्त रहें वार के अनुसार अमावस्या आती है जब सोमवार के दिन अमावस्या होती है, तो उसे सोमबती अमावस्या कहा जाता है वही मंगलवार को आने वाली अमावस्या को भोमबती अमावस्या कहा जाता है इसी प्रकार जब जब शनीवार को अमावस्या आती है तो उसे शनिश्चरी अमावस्या या शनीवारी अमावस्या कहा जाता है और शनीवार का दिन भगवान शनीदेव का दिन है वहीं अमावस्या जो तिथी होती है वो पित्रों की तिथी होती है इसी प्रकार भगवान शनीदेव का प्रागट्टि भी अमावस्यतिती को हुआ था इसलिए शनीदेव को अमावस्यतिती सबसे अधिक प्री होती है और ऐसे में यदि शनीवार के दिन अमावस्या आती है तो यह बड़ा अद्वुत और दुरलफ संयोग होता है और इस बार आसाड माहा के कृष्ण बक्ष की जो अमावस्या है वो शनीवार को आ रही है वैसे तो अमावस्या तिथी का प्रारंभ 9 जुलाई 2021 शुक्रवार के दिन से ही हो जाएगा याने शुक्रवार को पूरे दिन अमावस्या रहेगी वहीं 10 जुलाई को सुर्योदय से ले करके 7 बच करके 46 मिनेट तक अमावस्या दिती रहेगी याने शनिवार के दिन 10 जुलाई को सुर्योदय व्यापिनी अमवस्या है इसलिए पूरे दिन अमवस्या मानी जाएगी यदि आप पित्र कर्म, पिंडदान, तरपन, शाद, त्यादी कर्म करना चाहते हैं या फिर प्रतिक अमवस्या को आपके यहां पित्र संबंदित कोई कार्य संपन्न होता है तो आपको 9 जुलाई 2021 को शुक्रवार के दिन ही पित्र कर्म संपन्न करना चाहिए क्योंकि मध्यान व्यापिनी जो अमावस्या होती है उसी दिन पित्र कर्म संपन्न किया जाता है वहीं शनी अमावस्या के जो उपाए है याने शनिश्चरी अमावस्या से संबंदित कोई भी कारियदी आपको करना है तो वो आपको 10 जुलाई 2020 शनिवार के दिन ही करना है तसमै स्री गुरुवे नमहं। स्री कृष्नाय वयम्यो महं। यम् प्रव्रजन्तम अनुपेतम अपेतकृत्यम। ज्वेपायनो विरहकातर आजुहाव। पुत्रे तितन्मयतयातर वोभिने दूस्तं। सर्भूतर दयं मुनिमान तोस्मी। वसुदेव सुतंदेवं। कंसचानूर मर्दनं। देवकी परमानंदं। कृष्नम बंदे जगत्गुरुं। कृष्नम बंदे जगत्गुरुं। कस्तूरी तिलकं ललाट पटले वक्षास्थले कोस्तुभं। नासाग्रे वरमोक्ति कंकरतले वेनुहु करे कंकनं। सर्भांगे हरिचंदनं सुललितं। कंठेच मुक्तावलिं। गोपस्त्री परिवेष्टितु विजयते गोपाल चूडमनिं। फुल्लेन देवरकांतिमेंदु वदनं। वरहावतन सप्रियं। स्रीवात्सांकमुदार्यकोस्तुभधरं। पीतांबरं सुन्दरं। गोपी नामनयनोत्पलार्चिततन। गोगोपसंगावरतं। गोवेंदं कलवेणु वादनपरं। दिव्यांगभूशनं भजे। वरहापीडं नटवरवपु। कर्नयोहो कर्निकारं। विभ्रद्वास कनककपीशं। वेजयंतिम्चमालां। रंध्रान बेनोर धरसुधया। पूरयन गोपपरंदै। गृंदारण्यं सपदरमनं। प्रावीशत गीत कीर्तिही। करार विंदेन पडार विंदम् मुखार विंदेन विन्वेशियंतिम् वतस्य पत्रस्य पुटेशियानं। बालम्म कुंदम्मनसास्मरामी। जय जय स्रीराधारमन। जय जय नवलकिशोर। जय गोपीचत चोर प्रभू। जय जय माखन चोर। मात मेरी श्रीराधिका। पिता मेरे घनशाम। इन दोनों के चर्णन में। मेरा बारम बार प्रणाम। मोहिनि मूरत शाम की। वो मन रही समाय। जो महंदी के पात में लाली रही समाय। धन योवन एक दिन उड़ जाएंगे। जैसे उड़े कपूर। मन मूरक तू राम भज। क्यों चाटे जगधूर। राम क्रिश्न दो एक है अंतर नहीं निमेश। इनके नयन गभीर है। उनके चपल विशेस। बोलिये स्रिवंदावन बिहारी लाल की जै। पित्रीश्वर भगवान की जै। गोपाल कृष्ण भगवान की जै। अमावस्या की जो कथा धर्म गरंतों और पुरानों में लिखी हुई है। वह इस प्रकार है। अमावस्या के बहत्यू को बताने वाली एक पुरानिक गरंतों में कथा मिलती है। कथा इस प्रकार है कि एक समय की बात है। धार्म वर्ण राम का एक विद्वान और कुषल ब्राम्मन निवास करता था। वह ब्राम्मन बड़ा ही सदाचारी था। योग था, कुषल था, विद्वान था। और बहुत ही आस्थावान तथा धार्मिक प्रबत्ती का वह ब्राम्मन था। वरत उपवास वह नियमेत रूप से किया करता था। तथा सभी नियमों का पालन बड़ी अच्छी प्रकार सी किया करता था। और रिशी बुनियों का बड़ा आदर करता था, उनका सत्कार करता था। जहां पर भी संतों का समागम होता था, या संत सत्संग होता था, वहां पर वो जाता था, और संतों के मुखार विंद से उनकी वानी का स्रमन करता था। एक समय की बाथ है कि बहुत सारे संतों का उसके गाव में आगमन हुआ और संत जब सत्संग कर रहे थे तो उनके सत्संग में वह ब्राम्वन भी गया धर्मवर्ण उनके सामने बेठा हुआ था और संतों के मुक से उसने सुना कि कल्यूग केवल नाम अधारा सुमर सुमर नर उत्रे रही पारा। तो संतों के मुखारविंद से धर्मवर्ण ने सुना कि कल्यूग में केवल नाम का ही एक आधार है। और उसके मन में वैराग्य उत्पन हो गया। उसके मन में ऐसा विचार आया कि क्यों मैं इस सांसारिक जीवन को व्यतीत कर रहा हूं। और उसने ततकाल सन्यास धारन कर लिया, वैराग्य धारन कर लिया और प्रभू के नाम जब करते वे वह जंगल में निकल गया। जंगल में भ्रमन करने लगा, प्रभू की आराधना करने लगा, प्रभू का नाम जब करता करता एक एक घुमता घुमता वह पित्र लोग को पहुँच गया। और जब वह पित्र लोक को पहुँचा तो वहाँ पर बहुत सारे पित्र विराजित थे, कुछ पित्रों को उसने बहुत परेशान होते हुए देखा, पीडित होते हुए देखा, कश्ट में इस्तिती में देखा, तो धर्म वर्डन ने उनसे पूछा कि आप इतने कश्ट में सिती में क्यों हो आपको क्या कस्ट है आखिर आपको कौन से कारण से इतनी यातना यहाँ पर पित्र लोक में प्राप्त हो रही है तो उन पित्रों ने कहा कि हमारा जो पुत्र है धर्मवर्ण ब्राम्वन वह प्रत्फी पर सन्यास धारन कर चुका है और उसने सन्यास जब ले लिया है तो अपने पित्रों का सारा कर्म उसने करना त्याक कर दिया है याने हमारा जो पुत्र है धर्मवर्ण न तो हमारी लिए कभी तरपन करता है न शाद्ध करता है न पिंडदान करता है और पित्रों के निमित कोई भी कर्म उसने करना बंद कर दिया है इसलिए हम में इतनी जो है आज पित्र लोक में कस्ट भोगना पड़ रहा है धर्मवर्ण ने जैसे ही अपने पित्रों की इस व्याथा को सुना तो उसे बड़ा दुख हुआ और उसने हाथ जोड़ करके कहा कि हे पित्र देउताओं मैं ही धर्मवर्ण हूँ और मैंने ही सन्यास धारण कर लिया है आज चुकी मुझे भगवत भक्ती में मेरा मन लगा हुआ था और इसी कारण मुझे शक्ती प्राप्त हुई और मैं आपके दर्शन के लिए पित्र लोक में आया हुआ हूँ तब उसी समय उनकी पिरा को जान करके धर्मवर्ण ने निश्चय कर लिया कि आज ही मैं इस वहराग्य को छोड़ दूँगा और सांसारिक जीवन में प्रवेश कर जाओंगा तदकाल उसने अपने पित्रों की आध्या को स्विकार किया और प्रठी पर आकरके अपने सन्यास रूप को छोड़ करके पुनह ग्रहस्तास्रम में प्रविश कर लिया क्योंकि ग्रहस्तास्रम से बढ़ करके कोई भी तपस्या या कोई भी साधना नहीं हो सकती है और ग्रहस्तास्रम में आ करके उसने वैशाक महा की जो अमवस्या थी उस दिन अपने पित्रों के निमित तरपन किया अन्यदान किया, तरपन के साथ में पिंडदान, आधी करम उसने किये तथा बहुत सारे ब्राम्वनों को आमंत्रित करके उनको भोजन करवाया और उसने अन्य दान करके वस्त्र दान करके गव दान करके स्वर्ण दान करके तिल दान करके शकरका दान करके और अन्य कई प्रकार के दान करके अपने पित्रों को तरप्त किया तथा अपने पित्रों से प्रार्तना की यहे पित्र देवताओं आप प्रसन्न हो जाईए। आपने जैसा मुझे आज्या दिथी उसी प्रकार मेंने आपकी त्रप्ती के लिए समस्त उपाई किये हैं। उसके पित्र उसी समय प्रगठ होते हैं और उसको आशिरवाद दे करक के पुनह पित्र लोग को प्रस्थान कर जाते हैं। इस प्रकार वैशाक महा की अमावस्या की जो कथा है यहां पर समाप्त होती है। इस कथा को जो कोई भी पूरी शद्धा भक्ती चथा भावना के साथ में सर्वन करता है उसकी मनों कामना निश्चय ही पूर्ण हो जाती बोलिये पित्रेश्वर भगवान की जै स्री वंदावन विहारी लाल की जै गोपाल कृष्ण भगवान की जै अच्चुतं केशवं जामना रायनं कृष्ण दामों दरं वासुदेवं हरे स्री धरं माधवं गोपिका वल्लभं स्री जान की नायकं स्री राम चंद्रं भजे जानकी मनोहरं सर्वलोक नायकं स्री शंकरादी सेवितं पुन्य नाम कीर्तनं स्री राम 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 तायकं रामा कृष्णा वासुदेवा भक्ति मुक्ति दायकं रामा कृष्णा वासुदेवा भक्ति मुक्ति दायकं भुलिये स्री रंदावन भिहारी लाल कीजै गोपाल कृष्ण भगवान कीजै स्री द्वार का धीश भगवान की जै, स्री गोवर्धनात भगवान की जै, स्री गिराज धरन की जै, स्री स्यामसंदर यमने महराणी की जै, स्री वल्लभा धीश की जै, स्री गुसाईंजी महराज की जै, धर्म की जै हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो विश्व का कल्यान हो, सनातन धर्म की जय हो, गोव माता की जय हो, नगर बस्ती की जय हो, आज के आनंद की जय हो, कल के आनंद की जय हो, परसो के आनंद की जय हो, बरसो बरसो के आनंद की जय हो, ओम नमहा पारवती पते हर हर महादेव हर भक्तजनों मताओं बहनों आपने अमावस्या की कथा का स्रवन किया है यदि आप कथा सुनने की दक्षना हमें प्रदान करना चाहते हैं या फिर अमावस्या के दिन अपने पित्रों के निमित ब्राम्वन भोजन शाध तरपन आदी कर्म करवाना चाहते हैं या पित्रों के कोई भी दान जैसे अन्न दान, वस्त्रदान, गौदान, स्वर्न दान, भूमी दान या कोई भी दान पुन्य यदि आप अमावस्या के निमत करना चाहते हैं तो आप हमारी PTM के माध्यम से, Google Pay के माध्यम से, Phone Pay के माध्यम से, या फिर Account Number के माध्यम से नगद राशी पहुचा करके, इस अमावस्या का पूरा-पूरा पुन्यला प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही आप से नुरोध है कि हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजे, ताकि इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो सकेगी, आपको और आपके पूरी परिवार को, सादर जैसी कर्शन, सादर धन्यवाद